क्या आपने कभी रोटी के अंदर सेब को लपेटा है? अगर नहीं लपेटा है ना तो आज के बाद आप ज़रूर लपेटेंगे, क्योंकि सेब को रोटी में लपेट कर जब भी आप इसे कढ़ाई में तलेंगे ना तो बहुत ही प्यारी और स्पेशल चीज़ बनती है। लेकिन आखिर क्या बनता है और कैसे बनाया जाता है, सब कुछ आपको बताएँगे। उससे पहले आप लोग कमेंट करके ये बताइए कि आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, जिससे हम आपको थैंक यू बोल पाएँ। तो चलिए शुरू से आपको बताते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, एक सेब लेना है, उसको एक बड़ी सी रोटी में बेल कर लपेट लेना है। अब ध्यान रखना कि जो रोटी है ना वो पतली होनी चाहिए। अब इसे अच्छे से लपेटेंगे जिससे कहीं से भी ये खुला ना रह जाए, क्योंकि देखो खुला रह गया तो तेल में डालोगे ना तो आपके ऊपर तेल उचटने लगेगा। तो लपेटने के बाद ना इसको खौलते हुए तेल में छोड़ देना है और इसके ऊपर तेल डाल डाल कर ना इसे अच्छे से तल लेना है। अब क्या करेंगे, बीच बीच में इसको घुमाते भी रहेंगे जिससे चारों ओर से अच्छे से तल जाए। अब सेब को तेल से निकाल कर ना थोड़ी देर के लिए ठंडा होने को छोड़ देंगे, जिससे ये रोटी की परत जो है वो ठंडी हो जाएगी और इसे पकड़ने में भी हमें आसानी रहेगी। अब जो रोटी की परत है ना उसे अलग कर देंगे। आप देख सकते हो कि बाहर से तो रोटी बहुत कड़क और लाल हो गई है, तो यही पहचान होती है सेब तलने की। जब रोटी लाल हो जाए, उसमें से हल्की सौंधी सौंधी खुशबू आने लग जाए ना, तो समझ लेना कि हमारी रोटी पूरी तरीके से पक चुकी है और सेब के अंदर ना बहुत बढ़िया स्मोकी फ्लेवर आ गया है। अब हमें क्या करना है कि सेब को छोटे-छोटे टुकड़ों में ना काट लेना है। उसके लिए पहले हम करेंगे सेब की सफाई। इसके बीज को ना अच्छे से अलग कर लेंगे। आप ध्यान रखना ये जो लाल कलर है ना, हमसे सेब थोड़े से गलती से थोड़े कलर वाले आ गए थे। आप जब सेब लाओ तो उस चीज़ का ध्यान रखना। अब छोटे-छोटे टुकड़े करने के बाद क्या करना है, इसे मिक्सी में डाल लेना है और इसमें एक कटोरी सूजी और जो रोटी हमने इसके ऊपर लपेटी थी उसके छोटे-छोटे टुकड़े करके डाल देंगे और थोड़ा सा डालेंगे पानी, जिससे क्या होगा ना बैटर थोड़ा सा गीला बनेगा। अब क्या करेंगे, एक पैन लेकर ना उसमें डालेंगे देसी घी। आप चाहो तो देसी घी की मात्रा भी बढ़ा सकते हो अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो। तो उसके बाद डालिए हमने ब्राउन शुगर। आप चाहो तो सफ़ेद चीनी का इस्तेमाल भी कर लेना या फिर गुड़ का इस्तेमाल भी कर सकते हो। अब इसको तब तक चलाएँगे जब तक ये अच्छे से पिघल नहीं जाती, तब तक कुछ भी ऐड नहीं करना, बस इसको चलाते रहना। अब देखो ये पिघल गई है, तो अब इसमें डालेंगे हम एक कटोरी दूध। आप चाहो तो दूध थोड़ा सा ज़्यादा भी डाल सकते हो, इससे ना क्या होता है बहुत क्रीमी टेक्सचर आता है। अब चार से पाँच मिनट तक ना इसको तेज़ आंच पर ना चलाते रहेंगे। अब क्या करना है, अब इसमें डालेंगे जो पेस्ट हमने सेब का बनाया था ना, उसे अच्छे से डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। अब इसको मिक्स तब तक करना है जब तक जो मिक्सचर है ना वो कढ़ाई का तला ना छोड़ने लगे, मतलब ऐसा हो जाए कि करछी से उठाए ना तो एक बार में उठ के चलाए। आप देख सकते हो लगभग आधे घंटे तक चलाने के बाद कुछ इस तरीके का हलवा बनता है। कड़छी लगाने पर ना एक बार में उठ के आ जा रहा है। हमने तो इसे बनाया, खाया और बहुत आनंद आया। घर में भी सबको ना बहुत ज़्यादा पसंद आया। तो आप भी इसे ट्राई कीजिएगा, आपको ज़रूर आनंद आ जाएगा। तो नॉर्मल सूजी का हलवा और आटे का हलवा तो आपने बहुत खाया होगा, आपने तो सेब भी खाया होगा, लेकिन इस तरीके से आप बनाकर देखो आपको सच में आनंद आ जाएगा। अब थोड़े से ड्राई फ्रूट ऐड कर देंगे हाँ, यहाँ पर तो हम किशमिश और बादाम और काजू ऐड कर दे रहे हैं। आप चाहो तो आप और भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हो। फाइनली ये हलवा बन के तैयार है। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी ये कमेंट करके ज़रूर बताना और ये भी बताना कि आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हो, जिससे हम आपका thank you बोल पाएँ। और हमारी वीडियो को इतना प्यार देने के लिए, इतना सपोर्ट करने के लिए दिल से धन्यवाद। तो ऐसी और भी वीडियोस देखने के लिए आप इस पेज से ज़रूर जुड़ना, हमें भी अच्छा लगेगा और हमें सपोर्ट भी मिलेगा।